अरे शो में आपका स्वागत है। ताज़ा घटनाक्रम में बंदूकधारियों ने उत्तर पश्चिम नाइजीरिया के एक स्कूल में छापेमारी के दौरान 280 से अधिक छात्रों का अपहरण कर लिया है। ये घटना कडुना राज्य के कुरिगा स्कूल में हुई। एक शिक्षक और एक निवासी के अनुसार ये देश के सबसे बड़े सामूहिक अपहरणों में से एक है। बंदूकधारियों ने गुरुवार को स्कूल पर धावा बोलकर छात्रों का अपहरण कर लिया। स्थानीय सरकारी अधिकारियों ने हमले की पुष्टि की है, लेकिन अभी भी मारे गए बच्चों की सटीक संख्या निर्धारित करने पर काम कर रहे हैं। फिरौती के लिए बड़े पैमाने पर अपहरण नाइजीरिया में आम है, खासकर उत्तर पश्चिमी क्षेत्र में। आपराधिक गिरोह अक्सर इन इलाकों में स्कूलों और कॉलेजों को निशाना बनाते हैं। हालांकि हाल ही में ऐसे हमलों में कमी आई है। हम स्थिति पर नजर रखना जारी रखेंगे और उपलब्ध होते ही आपको अपडेट लाते रहेंगे।